ये सब क्या देखना पड़ रहा है, गजब। तो बहुत ही तड़कती भड़कती खबर आपके सामने लेके आया हूं, ठीक है। तो भाई आपको पता ही कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने वैसे ही बैंड बजा रखी है दुनिया की। कोई कहता है जॉब चली जाएंगी, कोई कहता है कुछ चला जाएगा, लेकिन यहाँ पे तो इंसान के पार्टनर है चले जाएंगे। आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। डार्क फोर्टी कूपन कोड यूज करो, छह सौ रुपये का कोर्स मिलेगा। प्रॉब्लम क्या है तुम लोगों को? कुछ बच्चे बोल रहे थे सर कितना ऑफर चला रहे हो। अबे चला रहे अच्छी बात है ना, हमको क्या हटा के पचास हजार का कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अभी फिलहाल ये छह सौ रुपये का कोर्स है। तो अगली जो क्लास है वो परसुएशन और इन्फ्लुएंस पे होगी परसों, कल सॉरी। तो फटाक से कोर्स को ज्वाइन करो और टेलीग्राम ग्रुप को यार जरूर ज्वाइन करना, मैं क्लास मिस कर दोगे, ओके, लाइव क्लास मिस कर दोगे। इसके रिकॉर्डेड सेशन भी आपको मिल जाएंगे भाई, ऐप पे रिकॉर्डेड सेशन आ जाता है जितनी बार देखो। तो इस नंबर पे टेलीग्राम मतलब अपनी रिसीट मैसेज करो, ओके। तो भाई बात यह है कि जो एआई है, यहां पे ग्वादत मो है जो ऑलरेडी गूगल की फॉर्मर एम्प्लॉय रही है और एआई में ये लीड रही है, मतलब बहुत बड़ा नाम रहा है इनका। इन्होंने कहा है कि आगे आने वाले समय में स्पेकुलेशन है, लेकिन दोस्तों ये हो जाएगा, आप मान के चलिए आगे आने वाले समय में आप विजुअल हेडसेट क्वेस्ट थ्री, एप्पल प्रो ये लगाइए, होता है ना वर्चुअल रियलिटी वीआर, ऐसे लगाइए और आपको लगेगा कि एआई आपके साथ संबंध बना रहा है, आप एकदम फील कर पाएंगे। यानी कि आगे आने वाले समय में ह्यूमन पार्टनर्स की जरूरत ही नहीं है, चाहे वो औरत हो चाहे आदमी हो, आप फील कर पाओगे। मतलब आप समझ रहे हो कि आपको लगेगा कि आपका दिमाग ऐसे सेंसेशंस प्रोड्यूस करेगा कि आपको लगेगा कि that is happening in real, यानी कि एक तरीके से सेक्स, एआई अब सेक्स में भी आ गया है। वैसे आपको बता दूं कि अभी कुछ दिन पहले, कुछ महीनों पहले खबर आई थी कि भाई डिजिटल रेप हो गया एआई में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, वही जो वर्चुअल रियलिटी का हिसाब किताब है। तो अब खैर ग्वादत है यहाँ पे, मो ग्वादत, उन्होंने काफी कुछ इस पे ज्ञान दिया है और बोला है कि भाई ये रियलिटी बहुत ज्यादा दूर नहीं है और डेफिनेटली ह्यूमन इमोशंस तो अलग होते ही हैं। बोला है कि भाई इमोशंस को अब आप एआई से तो मैच नहीं कर सकते, बट एआई सब कुछ जीत के रख देगा। मतलब कोई इतनी बड़ी ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, एआई को तो हरा भी नहीं पाओगे बेटा तुम। मतलब जैसे आम इंसान तो हम चलो आईएएस बन गए, UPSC निकालेंगे या इंजीनियर बनेंगे, एआई को कैसे हरा पाओगे? आप कितना भी कुछ कर लो एआई को फर्क ही नहीं पड़ेगा। हर मूवी देखी है, वो मूवी देखो, उसमें वाक्विन फिनिक्स, वही जोकर वाले, उनको प्यार हो जाता है एआई से, ठीक है, और वो बहुत ही शानदार मूवी है। और बाद में ऐसा उनका कटता है जब वो पूछते हैं कि क्या तुम जैसा मुझसे बात कर रही हो वैसे सबसे बात करते हो? कहते हैं हाँ मैं दस हजार क्लाइंट्स के साथ ऐसे ही बात करती हूँ। बस फ्रेंड जोन <laughs> भयानक। तो यहाँ पे भी ये सब होगा। तो ये बड़े खतरनाक रेवलेशंस किए हैं कि आगे आने वाले समय में जो आपके पार्टनर्स है उनको रिप्लेस कर देगा एआई, यानी कि सौ टन, एक टन तो मिलता नहीं है, सौ टन की क्या बात करें, तो यहाँ पे एआई जो है वो सौ टन बन जाएँगी। तो यही चीज है। बाकी ये भी बोला गया है कि भाई एक्सपीरियंस कैसे होगा, ये तो मतलब भाई देखो अब फिजिकल इंटीमेसी मतलब होता है कॉन्टैक्ट, ठीक है, अ, शरीर से शरीर का मिलना, तो ये तो इम्पॉसिबल है। आप वर्चुअल रियलिटी भी लगा लो, वीआर भी लगा लो, कहते हैं कि आगे आने वाले समय में ऐसी टेक्नोलॉजी आ जाएँगी, है ना। वैसे भी हम ह्यूमन ब्रेन पे बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं, ठीक है। बेसिकली जब आप लगाओगे आप एक अलग ही दुनिया में चले जाओगे और वो सेंसेशंस आपको फील होंगे हर जगह, ठीक है। तो ये हो सकता है और इस पे काम ऑलरेडी चल रहा है। जापान और अमेरिका में इसका कंसेप्ट बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और ये पहले भी जापान जो एनिमे होता है उन सब में ये बात होती थी एक तरीके से, यहाँ बढ़िया है। तो ठीक है भाई, बहुत लोगों की तो आँखें चमक गई होंगी। एआई को लेके बहुत बड़ा खतरा तो है ही है कि लाखों जॉब खत्म कर देगा, और इनफैक्ट जिन्होंने एआई बनाया है वो तक बोल रहे हैं कि भाई ये डेंजरस है, जॉब्स तो जाएँगी ही जाएँगी, नो डाउट। एआई भाई देखो कैसे जॉब जाएँगी भाई, सिंपल सी बात है, अगर कोई मालिक है जैसे मैं हूँ, मुझे अगर एआई पे मैं काम कर रहा हूँ और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मुझे वो सारा काम करके दे रहा है जो मैं दस हजार लोगों को दे रहा हूँ पैसा, यानी कि मेरा करोड़ों रुपए बच रहे हैं, तो मालिक तो यही एआई पे ही जाएगा, भारत सरकार भी उनके पैसे बचेंगे। अभी जो हॉलीवुड में स्ट्राइक हुई है उसमें सबसे बड़ा मुद्दा एआई है। एआई क्या डायरेक्टर्स प्रोड्यूसर्स क्या एआई को बोल देंगे कि स्क्रिप्ट लिखो, एआई स्क्रिप्ट लिख देगा। तो यहाँ पे जो राइटर्स हैं उनकी रोजगार गया, गई रोजी रोटी, वो बोल रहे इसको हटाओ, ऐसे थोड़ी ना चलता है। तो ये जगह जगह देखिए प्रोटेस्ट शुरू हो चुके हैं एआई के ऊपर ऑलरेडी, और ये रेगुलेटेड नहीं है। अब यहाँ पे बोला कि एआई ह्यूमंस के साथ आना चाहिए। हमने ऐसी बहुत सारी मूवीज में देखा है जब एआई ने ओवर पावर कर लिया। सबसे पहली मूवी आई थी जेम्स कैमरून की टर्मिनेटर, जिसमें एक वो एआई तो होता है एक तरीके से कंप्यूटर प्रोग्राम जो इंसान को ही खत्म करने लगता है, है ना। अभी हमने देखा कि एक सिमुलेशन में एआई रोबोट ने मार दिया, उसका जो डायरेक्टर था अमेरिका में ये सिमुलेशन चल रहा था और हर एनिमी को मारने के उसको पॉइंट्स मिल रहे थे, तो जो उसका कोऑर्डिनेटर था उसने बोला उसको मारना नहीं, सिमुलेशन में था एक, मतलब वही डिजिटल दुनिया में था, तो कोऑर्डिनेटर ने बोला मारना नहीं, वो चिढ़ के मार दिया कि हम मारेंगे ऐसी की तैसी, हमको पॉइंट चाहिए, यानी कि एआई आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। खैर ऐसे केसेस हमको बहुत ही कम देखने को मिले हैं, बट फिर भी है तो अभी एआई बहुत ही डेवलपिंग स्टेज में है, अभी बहुत कह रहे UPSC का एग्जाम नहीं निकाल पा रहा है, आईआईटी का एग्जाम नहीं निकाल पा रहा है। अबे ये देखो वो क्या-क्या निकाल ले रहा है, UPSC आईआईटी तो बाद में, क्योंकि अभी एआईटी बहुत ही, जो एआई है अभी बहुत ही, मतलब समझ लो कि अभी ये पैदा हुआ है एक तरीके से, है ना, और जैसे जैसे मैच्योर होता जाएगा वैसे वैसे इंसानों की बैंड बजाएगा, ठीक है।
तो अब जो है सो है, देखेंगे। फिलहाल ये खबर मुझे बढ़िया लगी, मुझे लगा आपको बताऊं। बाकी आप हमारे डार्क साइकोलॉजी के कोर्स को जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। Thank you so much.